DUGU की किचन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम khandvi रोल्स बनाने वाले हैं। khandvi रोल्स बनाने के लिए हमें बहुत ही कम सामग्रियों का इस्तेमाल करना होता है। केवल बेसन और दही के इस्तेमाल से ही khandvi घर पर झटपट बनके तैयार हो जाती है। और ये गुजरात की प्रसिद्ध स्नैक्स हैं जिसको आप एक ट्राई दे के देखिए। ये बनाने में बहुत आसान है और बहुत ही टेम्पटिंग लगती है। पार्टीज़ में अगर आप इसे सर्व करेंगे तो तारीफ़ों के पुल बांधते लोग थकेंगे नहीं। इसको बनाने के लिए हम दही और बेसन का इस्तेमाल करेंगे। जितना दही लेंगे उतना ही बेसन लेंगे। इसको मेजर करने के लिए आप मेजरिंग कप भी इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर आप एक बाउल यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि मैं यहाँ पे इस्तेमाल कर रही हूँ। हम यहाँ पे बेसन डालेंगे। जितना बेसन डाला है उतना ही इसमें दही डालेंगे। दही को भी हम उसी बाउल में मेजर करेंगे। जितना बेसन उतना ही दही, याद रखें। अब जितना हमने इसमें दही डाला है उससे वन फोर्थ क्वांटिटी ज़्यादा हम इसमें पानी डालेंगे। यदि आपने यहाँ थ्री फोर्थ कप बेसन और दही लिया है तो यहाँ पे एक कप पानी लें। इसके बाद हम स्वाद अनुसार नमक डाल लेंगे। हम थोड़ा कम नमक खाते हैं तो हमने कम डाला है, आप इसमें ज़्यादा भी डाल सकते हैं। अब हम इसमें हल्दी डालेंगे जो इसको अच्छा रंग देगी। हल्दी बहुत ही सुंदर रंग देने में इसकी सहायता करेगी। हींग डालना बहुत ज़रूरी है। हींग हम अभी भी डालेंगे और छोंक के टाइम भी डालेंगे। हींग के बाद हम यहाँ पे मिर्ची का और अदरक का पेस्ट डाल रहे हैं। आप जिंजर गार्लिक पेस्ट भी डाल सकते हैं, पर क्योंकि मुझे ऐसा लगता है गार्लिक डालने के बाद वो थोड़ा स्ट्रॉन्ग फ्लेवर दे देता है, इसलिए हम वो नहीं डाल रहे हैं। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। मिक्स करते वक्त ये ध्यान रखें कि इसमें कोई भी लम्स नहीं रहना चाहिए। या तो आप इसको फोक से ब्लेंड करें या फिर मेरे जैसे विस्कर का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब ध्यान रखिए, हमें जो यहाँ पे कढ़ाई लेनी है वो थोड़ी मोटे तले की होनी चाहिए। अब हम इसमें ना तो घी डालेंगे ना तेल डालेंगे, हम इसे सीधे कढ़ाई पे चढ़ा देंगे और इसे पकने देंगे। यदि आपके पास मोटे तले की कढ़ाई नहीं है तो गैस को मीडियम फ्लेम पे रखें या फिर एकदम स्लो भी कर सकते हैं। यदि आपके पास कढ़ाई नहीं है तो ऐसा बर्तन लें जो कि ब्रॉड हो, चौड़ा हो और उसकी डेप्थ थोड़ी कम हो, यानी कि गहराई थोड़ी कम हो। तो अब ये पकना शुरू हो गया है। तब तक हम यहाँ पे हमारी थाली को ग्रीस कर लेते हैं। अपनी प्लेट को एकदम अच्छे से ग्रीस करके रखें। आप किसी भी ऑयल का इस्तेमाल कर सकते हैं और यहाँ पे कंजूसी ना करें, अच्छे से ग्रीस करके रखें ताकि हमारी khandvi एकदम अच्छे से निकले।
तो ये यहाँ पे ग्रीस हो गई है। अब हम इसे चलाना शुरू करते हैं। हमें क्या करना है, हमें इसका पानी ख़त्म करना है और इस khandvi को अच्छे से पकाना है। इसलिए मैंने आपको कहा था कि कढ़ाई की डेप्थ थोड़ी कम होनी चाहिए और वो चौड़ी ज़्यादा होनी चाहिए, जिसकी वजह से उसको ज़्यादा स्पेस मिलेगी पकने के लिए। यदि आपकी कोई फरमाइश हो जिस पे हम अपना वीडियो बनाएं, नेक्स्ट रेसिपी बनाएं, तो आप प्लीज़ कमेंट सेक्शन में हमें बता सकते हैं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं आगे की आने वाली वीडियोस को देखने के लिए। यदि आपको हमारी वीडियोस पसंद आ रही है तो आप अपने दोस्तों के साथ भी इसे शेयर कर सकते हैं। जैसे जैसे हम इसे पकाते जाएंगे ये गाढ़ी होती जाएगी और इसका पानी ख़त्म होता जाएगा और एक ऐसा पॉइंट भी आएगा जब आपको लगेगा कि हाँ ये बनके तैयार हो गई है, तो उसे सीधे प्लेट पे ना डालें, पहले एक थोड़े से पैच को निकालें और उसको एक टेस्ट दें। देखिए जैसे मैं दे रही हूँ, मैंने थोड़ा सा निकाल लिया है और उसको फैला दिया है। फैलाने के बाद हम एक मिनट का वेट करेंगे और फिर उसको हटा के कोशिश करेंगे कि वो निकल रही है भी या नहीं। जैसे कि यहाँ पे मैंने टेस्ट किया है और वो नहीं निकल रही है, मतलब पानी थोड़ा ज़्यादा है, तो मैं इसे और देर तक पकाऊंगी। यदि ये रेसिपी बनाते वक्त आपका पानी ज़्यादा डल जाए तो डरने वाली बात नहीं है। आप किसी भी पॉइंट पे इसमें बेसन ऐड कर सकते हैं और फिर इसे पका सकते हैं। यदि ये ज़्यादा गाढ़ी हो जाए तब भी आप इसको बिना डरे थोड़ा पानी ऐड करके सही कर सकते हैं। अब देखिए मैंने इसका टेस्ट लिया और वो निकल गई, इसलिए मैं इस पूरी को प्लेट्स पे निकाल लूँगी और अच्छे से फैला लूँगी। आप इसको बिना डरे एकदम पतली भी कर सकते हैं और अगर आपको थोड़ी मोटी चाहिए तो इसे मोटी भी रख सकते हैं। यदि आपका फर्स्ट टाइम है तो आप इसे थोड़ी मोटी ही रखें क्योंकि निकालने में फिर आसानी रहेगी। मैं एकदम अच्छे से इसको यहाँ पे फैला लूँगी और फिर इसको रेस्ट करने के लिए रख दूँगी तीन से चार मिनट के लिए। आप देख सकते हैं एकदम अच्छे से ये फैल गई है। अब हम इसे स्टफ़ करेंगे, तो स्टफ़ करने से पहले मैं इसकी कटिंग कर लूँगी क्योंकि स्टफिंग डालने के बाद थोड़ा हार्ड होता है इसे कट करना। स्टफिंग के लिए हम इसमें नारियल की गिरी लेंगे और हम इसमें थोड़े ड्राई फ्रूट्स यूज़ करेंगे। इसको अच्छे से फैला देंगे। कितना सुंदर कलर लग रहा है ना। इसको अच्छे से फैलाएं और उसके ऊपर से थोड़े ड्राई फ्रूट्स भी डाल दें। ड्राई फ्रूट्स आप कोई भी ले सकते हैं, मैं यहाँ पे किशमिश और काजू ले रही हूँ। इसको पूरे पे फैलाने की अच्छे से ज़रूरत नहीं है, आप एक लाइन में भी डाल सकते हैं क्योंकि ये फोल्ड होते वक्त एक साथ ही आ जानी है। अब इसको फोल्ड करने में ही टेक्निक है। आप जब भी इसको फोल्ड करें तो दोनों साइड से फोल्ड करें ताकि वो अच्छे से फोल्ड हो, नहीं तो वो बीच में से टूट जाएगी।
मैं आपको एक और फोल्ड करके दिखा देती हूँ। देखिए, इसे दोनों साइड से फोल्ड करना है, एक साथ दोनों हाथ चलने चाहिए ताकि हम उसको नीचे से अलग करें और ऊपर फोल्ड करते हुए चलें। इसी तरह सारों को फोल्ड कर लेंगे और हमारी khandvi बन गई है। अब इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं। तो यहाँ पे हम प्लेटिंग करने के बाद इसमें तड़का भी देंगे। यदि आप हमारी रेसिपी देखने के बाद khandvi बनाएं और इंस्टा पे अपलोड करें तो हम DUGU की किचन को टैग करना ना भूलें। अब हम इसमें तड़का देंगे। तड़के के लिए यहाँ पे मैं ऑलिव ऑयल इस्तेमाल कर रही हूँ, आप कोई भी ऑयल यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे हम rai डालेंगे। rai डालने के बाद इसमें hing डालेंगे और हरी मिर्च डालेंगे। अब कैसे पता चलेगा कि rai अच्छे से पक गई है? जब ये फूटना बंद कर देती है, यानी कि क्रैकलिंग की साउंड बंद हो जाती है, तब समझ जाएं कि rai अच्छे से तैयार हो गई है, हमारा तड़का तैयार है। लीजिए, हमारी khandvi बन के तैयार है। बहुत ही कम Ingredients के साथ इतनी सुंदर और प्यारी स्नैक हम घर पे बना सकते हैं। अब बाहर से ख़रीदने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी, क्योंकि आपको सारे सीक्रेट्स पता चल गए हैं कि कैसे एक अच्छी khandvi बन के तैयार होगी। तो डरिए ना, कोई भी क्वेश्चन रहे तो हमसे कांटेक्ट ज़रूर करें। आप कमेंट करके भी हमें बता सकते हैं, इंस्टा पे हमसे चैट भी कर सकते हैं। Thank you.